दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं क्लास टेंथ के मैथ का जो चैप्टर सिक्स है त्रिभुज, तो उसी का प्रश्नावली 6.4 को सॉल्व करेंगे। और दोस्तों एक चीज़ और कि इस जितने भी यहाँ पर क्वेश्चन देख रहे हैं, इन क्वेश्चन को अगर आपको आसान तरीके से समझना है, एकदम से ईजिली आपको सॉल्व करना है, तो उससे पहले आपको प्रमेय पता होना चाहिए, ठीक है। और एक चीज़ और कि इसमें जो प्रमेय है केवल एक ही प्रमेय है, तो बहुत ही आसान है। तो चलिए सबसे पहले प्रमेय को देखेंगे, उसके बाद से इन सभी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो देखिए, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपके बुक में ही प्रमेय दिया हुआ है, प्रमेय 6.6। तो ये क्या कह रहा है कि दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात इनकी संगत भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। अब ये तो मान लीजिए किताबी भाषा हो गया। चलिए इसको हम लोग क्या करते हैं कि एकदम से आसान भाषा में समझते हैं, ठीक है, अपने भाषा में समझते हैं कि ये चीज़ क्या कह रहा है। तो देखिए, तो यहाँ पर देखिए हमने क्या किया है कि बुक से इस चीज़ को नोट कर लिया, ठीक है। तो देखिए इसमें सबसे पहले क्या कह रहा है कि दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों, ठीक है, तो एक त्रिभुज ये है, एक त्रिभुज ये है, तो इसका क्षेत्रफल क्या, मतलब ये अंदर वाला, दोनों के अंदर वाला। तो कह रहा है कि दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों के अनुपात। अच्छा, अनुपात का मतलब क्या होता है सभी को लोगों को पता होगा कि अनुपात ऐसे ही कर, जैसे कि ए अनुपात अगर बी लिखना हो तो ऐसे ही तो लिखेंगे, तो ए अनुपात बी ये लिखा है, ठीक है। तो इस अनुपात का मतलब होता है, इस अनुपात का मतलब होता है कि इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ए बटे में बी। ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा कि अगर अनुपात दिया है तो इसका मतलब ये हुआ कि हम ए बटे में बी इस अनुपात को लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें कह रहा है कि दो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात, मतलब इस त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है और इस त्रिभुज का क्षेत्रफल का अनुपात क्या है, अनुपात इनकी संगत भुजाओं, संगत भुजा क्या होता है, जैसे कि इसमें ये वाला ए बी, इस साइड वाला ये वाला ए बी, तो इस त्रिभुज में भी इसी साइड वाला ये वाला पी क्यू, इन दोनों का अनुपात आपस में बराबर होगा, वो भी वर्ग करके, ठीक है। तो चलिए इसको सबसे पहले क्या करते हैं, दो त्रिभुज, दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल लिख लेते हैं पहले। तो क्षेत्रफल को इंग्लिश में कहते हैं एरिया, तो इसको हम शॉर्टकट में ए आर से दर्शाते हैं। तो ए आर एरिया किसका, त्रिभुज ए बी सी का, तो त्रिभुज ए बी सी का, ठीक है। और इसका भी एरिया किसका, त्रिभुज पी क्यू आर का, पी क्यू आर का, दोनों का अनुपात। तो अनुपात ये चीज़ हमने लिख दिया, ठीक है। दो त्रिभुजों का अनुपात यहाँ पर हमने लिख दिया। इनका अनुपात क्या कहता है कि संगत भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है, ठीक है। तो संगत भुजा किसी को भी मान लेना है, तो मान लीजिए इसी को मान लेते हैं, तो इसका संगत कौन है, यही वाला है। तो लिखेंगे कि ए बी बट्टे में पी क्यू, पी क्यू, और ये कह रहा है कि वर्ग के बराबर होता है, तो लीजिए ये हो गया वर्ग के बराबर, ठीक है। अगर मान लीजिए कभी भी क्वेश्चन पूछ दिया कि ए सी का अनुपात, तो ए सी इसमें अगर ये वाला लेंगे तो इस भुजा मतलब इस त्रिभुज में भी ये वाला लेंगे, तो ये इसको लिखना होगा तो ऐसे लिख देंगे ए सी बट्टे में ये पी आर, पी आर और इसका हम स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। वर्ग के बराबर हो गया ना। देखिए इसका ये जो त्रिभुज का क्षेत्रफल है वो संगत भुजाओं के वर्ग के बराबर है। अगर मान लीजिए कभी इसका पूछ दिया तब ऐसे कर देंगे, लिखेंगे बी सी और बट्टे में ये इसका आप लिख देंगे संगत, जैसे ये इस भुजा का संगत भुजा ये वाला होगा दूसरे त्रिभुज में, ठीक है। तो बी सी और अनुपात में क्यू आर, तो यहाँ पर हम लिख देंगे क्यू आर और इसको कर देंगे होल स्क्वायर में, बस यही हो जाएगा। अब चलिए ये तो हमारा फॉर्मूला हो गया, इस फॉर्मूले का यूज हम क्वेश्चन पे कैसे करेंगे वो देखते हैं। तो चलिए देखिए, तो यहाँ पर आया आपका 6.4, ठीक है, 6.4 का पहला क्वेश्चन, ठीक है। तो देखिए कह रहा है इसमें कि मान लीजिए कि त्रिभुज ए बी सी समरूप है डी ई एफ के, ठीक है, डी ई एफ के, त्रिभुज डी ई एफ के। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो दो त्रिभुज बनाते हैं, एक त्रिभुज ए बी सी बना लेते हैं, दूसरा त्रिभुज डी ई एफ बना लेते हैं। तो ऐसे ही कुछ भी खींच देना है इस तरीके से, आपको एक त्रिभुज बन गया, दूसरा हम यहाँ पर बना दे रहे हैं। कह रहा है कि ये त्रिभुज इसके समरूप है, इसका नाम देते हैं ए बी सी, इसका नाम देते हैं डी ई एफ, तो डी ई और एफ ये हमने नाम दे दिए, ठीक है। अब इसके बाद से क्या करेंगे कि इनके क्षेत्रफल क्रमशः, देखिए अब इनके ये जो क्षेत्रफल है वो क्रमशः ये वाला इतना दिया हुआ है और ई एफ, इसमें एक चीज़ देखिए ई और एफ यही है ना, तो ई एफ का मान यहाँ पर दे रखा है 15.4, तो बी सी ज्ञात कीजिए, ये वाला हमें ज्ञात करना है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले तो क्या करेंगे, अगर हम सही से लिखें तो इसमें सबसे पहले आपको हल लिखना है, उसके बाद से लिखना है दिया है, ठीक है, दिया है। तो दिया है में क्या क्या लिखेंगे, ये वाला लिख देंगे कि ए बी सी जो है वो डी ई एफ के समरूप है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे कि त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज डी ई एफ के, ये चीज़ हो गया। और उसके बाद से क्या इसमें दिया है वो चीज़ लिख देंगे, इनके क्षेत्रफल क्रमशः ये है तो इसको भी लिख देंगे, तथा डालिए यहाँ पर और लिख दीजिए कि क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर में क्या है चौंसठ, चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर, और कॉमा लगाइए, और दूसरा भी क्षेत्रफल दिया है ना दूसरे त्रिभुज का, तो इसको भी लिख देंगे कॉमा, क्षेत्रफल आपका है 121 सेंटीमीटर स्क्वायर तथा ई एफ बराबर में 15, तो लिख देंगे व ई एफ बराबर में पंद्रह दशमलव चार सेंटीमीटर। बस ये इतना आपको कर देना है। अब इसके बाद से क्या करना है, ये बी सी हमें ज्ञात करना है, तो हम क्या लिख देंगे, यहाँ पर लिख दीजिए ज्ञात करना है, या फिर डायरेक्ट आप इस तरीके से लिख सकते हैं बी सी बराबर में क्या, ये चीज़ भी आप कर सकते हैं, या फिर ज्ञात करना हेडिंग डाल सकते हैं, जो मन करे वो करिए। तो इतना तो हो गया। और हमें ये भी पता है कि ये दोनों त्रिभुज क्या है, समरूप है, क्योंकि इसमें दिया भी है। तो चलिए इसको करते हैं। तो हम क्या करेंगे, अब इस पर हम डायरेक्ट फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, क्योंकि हमें पता है कि दोनों त्रिभुज समरूप हैं। अगर नहीं पता होता तो पहले हम सिद्ध करते हैं कि ये मतलब कि समरूप है कि नहीं है, ठीक। लेकिन पता है तो कोई बात नहीं है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे कि एरिया पहले लिखेंगे ना फॉर्मूला में, एरिया, एरिया त्रिभुज, त्रिभुज A B C, A B C और बटे में डी ई एफ, एरिया त्रिभुज डी ई एफ किसके बराबर है, तो देखिए इसमें क्या लिखेंगे, इसका मान दे रखा है ई और ये एफ का मान दिया है पंद्रह दशमलव चार, तो नीचे वाला इसका मान दिया है, इसका मान पूछ रहा है, मतलब कि इन्हीं दोनों का, इन्हीं संगत भुजाओं का अनुपात को हम यहाँ पर रखेंगे। तो लिखेंगे कि बी सी बटे में ई और एफ, इसका हम वर्ग कर देंगे। कैसे कर देंगे, फॉर्मूले से, ठीक है। यहाँ से देख रहे हैं ना आप, जैसे इसी वाले को लिया जा रहा है ना, इसमें बी सी है, यहाँ पर जैसे चेंज हो गया है, क्यू आर है, तो इन्हीं दोनों को लेंगे और इस पर घात लगा देंगे बस। तो यहाँ पर आप चाहें तो लिख सकते हैं प्रमेय से, प्रमेय 6.6 से, इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ठीक है। आपके बुक में प्रमेय 6.6 है ये वाला। चलिए अब इसके बाद से एरिया दिया हुआ है, ए बी सी क्या दिया हुआ है, तो अगर आप पहला त्रिभुज जो है, पहला त्रिभुज आपका मान कितना है, चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर, तो यहाँ पर लिख दीजिए चौंसठ। और दूसरा त्रिभुज कितना है, दूसरा त्रिभुज 121 है, तो यहाँ पर 121 लिख दीजिए। और बी सी, तो बी सी हमें बताना है तो वैसे लिख देंगे। ई एफ का मान कितना है, पंद्रह दशमलव चार, तो पंद्रह दशमलव चार इस पर हम लगा देंगे घात, हो गया इतना। अब क्या करिए कि बराबर के इधर अगर कोई चीज़ घात में हो, इसको इस घात को अगर इधर लाना हो तो ये वाला रूट में हो जाता है, ये गणित का नियम होता है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए ए स्क्वायर बराबर में दो है, तो ए बराबर में क्या होगा, रूट दो हो जाएगा, ऐसे तो करते हैं ना, वही काम यहाँ पर कर देंगे। तो ये आपका रूट में हो जाएगा चौंसठ बटे में एक सौ इक्कीस बराबर में बी सी बटे में पंद्रह दशमलव चार, ठीक है। चौंसठ को बाहर निकालेंगे तो आठ हो जाएगा, एक सौ इक्कीस को बाहर निकालेंगे ग्यारह हो जाएगा, ठीक है। ग्यारह का ही वर्ग होता है एक सौ इक्कीस, आठ का वर्ग होता है चौंसठ, और बराबर में है बी सी बटे में पंद्रह दशमलव चार। क्या करेंगे, तिरछा तिरछा आप गुणा कर देंगे, तो इसका गुणा इसके साथ जब करेंगे तो ये आपका कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए तो इसमें करेंगे तो आठ चौको बत्तीस का हो जाएगा दो, आठ पचे चालीस और तीन तिरालीस का तीन, आठ एक नंबर आठ चार बारह, ये हो जाएगा। एक अंक बाद दशमलव है तो यहाँ पर दशमलव लगा देंगे। नीचे है आपका ग्यारह, ग्यारह बराबर में क्या है बी सी बटा, तो ये ये वाला इसके साथ गुणा कर दिए तो ये तो ख़त्म हो गया, तो बी सी केवल बचा है। अब इसको हटाएंगे, यहाँ पर जीरो बढ़ा लेंगे, एक ही जीरो, ठीक है, क्योंकि दशमलव के बाद एक ही अंक है तो एक जीरो बढ़ाएंगे, ये इतना हो गया। अब 110 से जब आप इसमें भाग करेंगे, आप भाग करके देख लीजिएगा आपका आएगा ग्यारह दशमलव दो, भाग कर लीजिएगा, ठीक है, नॉर्मल ही तो है, तो बराबर में बी सी और यही आपका सिंपल सा हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो आपने देखा कि किस तरीके से हमने इस फॉर्मूले का यूज करके और सभी का मान ज्ञात किया। तो बस इसी तरीके से आपको कर देना है। चलिए और भी क्वेश्चन है उसको देखते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर दूसरा है, इसमें क्या कह रहा है कि एक समलंब ए बी सी डी जिसमें ए बी जो है वो समांतर है डी सी के। तो सबसे पहले तो एक समलंब बना लेते हैं। तो इस तरीके से ये समलंब होता है, ये इस तरीके से एक भुजा जो इसकी होती है वो बड़ी होती है और एक छोटी होती है, ठीक है, इस तरीके तिरछा तिरछा होता है। तो नाम देते हैं ए बी सी और डी, इस तरीके से आपको बना देना है, ठीक है। अब कह रहा है कि के विकर्ण परस्पर ओ बिंदु पर प्रतिच्छेदित हो रहे हैं, ठीक है, प्रतिच्छेद करते हैं। तो ये क्या हो रहा है, विकर्ण कैसा तिरछा तिरछा ऐसा होता है, तो ये तिरछा हमने कर दिया और इसको तिरछा कर दिया। यहाँ पर ये जो बिंदु मिला है उसको ओ नाम देने के लिए यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, तो हमने नाम दे दिया। अब इसके बाद से कह रहा है कि यदि ए बी जो है, ये ए बी जो है वो बराबर है टू सी डी के, ये दो गुना दो गुणे सी डी, ए बी जो है टू सी डी के बराबर है, तो ए ओ बी, ए ओ बी त्रिभुज ए ओ बी और सी ओ डी के क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात कीजिए। क्षेत्रफल को इंग्लिश में कहते हैं एरिया, ठीक है, इसको शॉर्टकट में ए आर से दर्शाते हैं। तो अनुपात पूछ रहा है ना, तो देखिए सबसे पहले तो इसको इस तरीके से लिखेंगे हल, और पहला हेडिंग आपको डालना है दिया है, दिया है, तो क्या क्या दिया है, तो ए बी समांतर डी सी, तो इसको भी लिख देंगे ए बी समांतर सी डी या डी सी कुछ भी लिखिए, और उसके बाद से ये वाला भी तथा ए बी जो है बराबर है टू सी डी के, ये भी, ठीक है। अब देखिए इस चीज़ को एक चीज़ और लिख सकते हैं, टू सी डी लिखा है ना, तो दो जो है सी डी के साथ में गुणा कर रहा है, बराबर किधर जाएगा तो भाग करने लगेगा, तो इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं ए बी और सी डी इधर आएगा तो भाग करने लगेगा, तो सी डी बराबर में दो, ठीक है। इसके कुछ नीचे कुछ नहीं है तो एक लिख सकते हैं। ये चीज़ क्लियर हो गया, क्योंकि देखिए ये आपका जब बटे में है तो ये भी तो बटे में होना चाहिए, तो किसी भी संख्या के नीचे आप एक लिख सकते हैं, ये इसका गणित का नियम होता है। तो ये हो गया। अब इसके बाद से हमें ज्ञात क्या करना है, ये वाला, तो चलिए इसको लिख लेते हैं, सिद्ध करना है या फिर ज्ञात करना है, कुछ भी लिखिए। तो सिद्ध करना है, करना है। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है। इसमें क्या कर रहा है, त्रिभुज ए ओ बी, देखिए ए ओ बी कहाँ है, ए ओ बी ये वाला त्रिभुज की बात कर रहा है, और त्रिभुज सी ओ डी, सी ओ डी इस वाले त्रिभुज की बात कर रहे हैं। मतलब कि जो भी हमें काम करना है हमें इस वाले त्रिभुज में, इसको थोड़ा डार्क कर दे रहे हैं, इस त्रिभुज में और इस त्रिभुज में हमें काम करना है, ठीक है। ये वाला, इन्हीं दोनों त्रिभुज में हमें काम करना है। तो चलिए सबसे पहले इसको लिखेंगे कैसे। क्षेत्रफल को हम ए आर शॉर्टकट में ए आर से दर्शाते हैं, तो ए आर हम लिख देंगे। अनुपात का रहा है ना, अनुपात अभी हमने क्वेश्चन नंबर एक में आपको बताया था, ए अनुपात अगर बी लिखा हो तो इसको हम ए बटे में बी इस तरीके से लिख सकते हैं। तो अनुपात का रहा है ना, इन दोनों त्रिभुजों का अनुपात हम कैसे लिखेंगे, पहला त्रिभुज ए ओ बी लिख देंगे, ठीक है, और बटे लगाएंगे, ए आर लगाएंगे, और त्रिभुज लिखेंगे C O D, C O D, यहाँ भी त्रिभुज लगाएंगे। तो क्या कह रहा है, अनुपात ज्ञात कीजिए, मतलब इसी के बराबर हमें बताना है। ये चीज़ हो गया सिद्ध करने में। अब इसके बाद से देखिए, अब यहाँ पर हम लिखेंगे प्रमाण, ठीक है, प्रमाण लिखे या ना लिखे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लिख लेते हैं और भी बेहतर रहेगा। अब इसके बाद से देखिए काम हमें किस में करना है, बताना कौन सा है, ए ओ बी, ए ओ बी और सी ओ डी या फिर डी ओ सी, कुछ भी कहिए, बात एक ही है। तो हम क्या करेंगे, लिखेंगे त्रिभुज ए ओ बी में, इस तरीके से त्रिभुज बनाएंगे ए ओ बी तथा सी ओ डी, सी त्रिभुज सी ओ डी में, इस तरीके से आपको कर देना है, ठीक है। अब इसके बाद से आपको एक चीज़ पता होना चाहिए, एकांतर कोण क्या होता है और शीर्षाभिमुख कोण क्या होता है, ये चीज़ तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इसको हमने पिछले जो एक्सरसाइज है उसमें भी हमने बता दिया है। तो देखिए एकांतर कोण क्या हो, कहता है कि ये अगर जैसे तिरछा तिरछा अगर खींचा हुआ है लाइन, ठीक है, ये तिरछा तिरछा खींचा हुआ है तब इसी पर एकांतर कोण होता है। एकांतर कोण कहता, कहता है कि ये वाला जो कोण है अगर तीस अंश का है तो ये भी तीस अंश का होगा, ये एकांतर कोण का कहने का मतलब होता है, ठीक है। ये वाला कोण अगर तीस अंश का है तो ये भी कोण तीस अंश का होगा, मतलब कि कोण बी के बराबर कोण डी होगा, कोण ए के बराबर कोण सी होगा। तो इसी को हम यहाँ पर लिख देंगे। कैसे, देखिए लिखेंगे कोण ए, ए और सी बराबर होगा, बराबर होगा कोण सी के, और बी डी के बराबर होगा, तो कोण बी जो होगा वो कोण डी के बराबर होगा। कैसे, एकांतर कोण से, तो लिख देंगे एकांतर कोण, ये चीज़, ठीक है। ये चीज़ लिख देंगे तो जो भी कॉपी चेक करेगा वो समझ जाएगा कि ये दोनों कैसे बराबर है। अब इसके बाद से देखिए एक चीज़ और हमने बता रखा है पहले ही कि जब दो त्रिभुज हो, देखिए ये दो त्रिभुज हैं, दोनों त्रिभुज का एक एक जो शीर्ष है आपस में जुड़ा हो तो ये कोण जितने अंश का होगा उतने ही अंश का ये भी कोण होगा, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। तो इसको हम देखिए कैसे लिखेंगे, इसको लिखेंगे कोण ए ओ बी ए ओ बी बराबर है कोण सी ओ डी के, लिखेंगे कोण सी ओ डी के, ठीक है। देखिए बीच में ये यही दोनों बराबर है, इसी पर हमें ध्यान देना होता है। कैसे बराबर है, तो शीर्षाभिमुख से, ठीक है, शीर्षाभिमुख, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। शीर्षाभिमुख से ये दोनों कोण आपस में बराबर है। अब देखिए, अब इससे पहले एक्सरसाइज अगर 6.3 को आपने देखा होगा तो उसमें एक नियम था कि जब दो त्रिभुज के तीनों कोण आपस में बराबर हों तो वो क्या हो जाता है, वो समरूप होंगे, ठीक है। तो यही लिख देंगे कि त्रिभुज ए ओ बी समरूप होगा त्रिभुज सी ओ डी के, बस यही चीज़ आपको कर देना है। अब दोस्तों, अब हमारा फॉर्मूला क्या कहता है, फॉर्मूला हमारा जो प्रमेय है, ठीक है, प्रमेय क्या कहता है कि समरूप त्रिभुज के, चलिए मैं आपको फॉर्मूला दिखा दे रहा हूँ। देखिए एक बार फिर से मैं आपको दिखा दे रहा हूँ फॉर्मूला। यहाँ पर क्या है कि दो समरूप त्रिभुज का ये जो क्षेत्रफल होगा वो कितना होगा, संगत भुजाओं के वर्ग के बराबर होगा। देखिए यहाँ पर इस तरीके से लिखा हुआ है, तो इसका ये जो संगत भुजा है उसका वर्ग करेंगे तो ये दोनों त्रिभुज के क्षेत्रफल के बराबर हो जाएगा, ठीक है, ये इस तरीके से होगा। तो चलिए हम इसी फॉर्मूले को हम इसमें लेंगे। तो इसमें किसकी बात हो रही है, एक चीज़ यहाँ पर देखेंगे तो ए बी बराबर दो, ये ए बी है, ये दो है, और सी डी जो है वो एक है, ये वाला आपका एक है। तो हम क्या करेंगे कि फॉर्मूला हमारा हो जाएगा, किसमें हो रहा है, ए ओ बी में, तो लिखेंगे एरिया, एरिया त्रिभुज ए ओ बी और एरिया नीचे वाला का भी सी ओ डी, त्रिभुज सी ओ डी। तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा हमारा, इसमें देखिए क्या है, किस चीज़ को पूछ रहा है, ए बी यहाँ पर दो देखा दे रखा है, सी डी जो है एक है, तो ए बी बटा सी डी, ए बी और सी डी यही दो मान दिया है तो इसी को हम रख देंगे। तो ए बी और सी डी इसका हम वर्ग कर देंगे तो ये इसके एरिया के बराबर ये वाला हो जाएगा। चलिए, तो अब हमारे पास ए बी का मान कितना दिया है, दो, और सी डी का मान एक है, तो दो रखेंगे एक रखेंगे, इसका हम वर्ग कर देंगे तो कितना हो जाएगा, ये आपका चार बटे में एक आ जाएगा, ठीक है। तो इसके बराबर देखिए हमें क्या गत करना है, त्रिभुज ए ओ बी बताना है और बटे में सी ओ डी। तो ए ओ बी और सी ओ डी बराबर क्या आया, चार बटे में एक। तो इसको हमें अनुपात के रूप में बताना है। देखिए यहाँ पर अनुपात ज्ञात कीजिए, अनुपात पूछ रहा है ना, तो इसका अनुपात अभी हमने बताया था कि अगर कोई चीज़ भिन्न के रूप में है तो उसको अनुपात के रूप में लिख सकते हैं, तो चार अनुपात एक, ये इसका हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। तो चलिए मिलते हैं इसके अगले पार्ट में अगले क्वेश्चन के साथ। तो आज का ये वीडियो आप लोग कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा।